subscribe to our channel by clicking the subscribe button click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel now ab mean deviation निकालेंगे हम for discrete frequency distribution के लिए mean deviation for the group data और group data के अंदर यहां पर group data नहीं है यह ungroup data है मैं इसे correct कर लेता हूँ this is ungroup data और यह discrete frequency distribution के लिए करेंगे यानि कैसे जब आपको midpoint x i दिया होता है और frequency fi दिया होता है तो आप कैसे calculate करेंगे सबसे पहले आप क्या करेंगे deviation निकाल लेंगे x i में से उस value का जो भी आपकी value है उसे फिर absolute बना देंगे modulus लेके और फिर क्या करेंगे आप fi में multiply कराएंगे इस modulus x i minus a की इस तरह से और फिर आप क्या करेंगे sum निकाल देंगे sigma fi multiplied it by x i minus a और sigma fi का भी कराएंगे और then mean deviation about a किस में आ जाएगा this is equal to sigma fi x i minus a upon sigma fi ये आपका mean deviation आ जाएगा एक example से समझते हैं example is find the mean deviation about mean mean के about निकालना है for the following data तो आपको जो data है यह आप लिख लेजे सबसे पहले मैं आप एक si और fi को लिख लेता हूँ x i कितना है 2, 5, 6, 8, 10, 12 यह आपका है और अब यहाँ पर मैं fi की value 2, 8, 10, 7, 8, 5 यह आप निकाल देता हूँ अगर sigma fi की बात करें तो sigma fi कितना है यहाँ पर sigma fi is 40 आट कराने पर then इसके बाद यहाँ पर मैं x i fi भी निकाल देता हूँ क्योंकि उसकी जरूरत पड़ेगी mean निकालने के लिए तो x i fi के लिए 2, 2s are 4, then 40, then 60, then 8, 7s are 56, then 80, then 1, यह 60 आ गया तो यह sigma x i fi का sum कितना है यह अगर आप निकालेंगे यह sum 300 आ रहा है अब इसके बाद आपको यहाँ पर mean निकालना है पहले तो पहले mean निकाल देंगे mean is equal to क्या आएगा sigma x i fi upon में sigma fi यानि के 300 upon में 40, 0 से 0 कैंसिल आउट आ गया और यहाँ पर जब 4 से divide कराएंगे तो 7.5 आ जाएगा, 7.5 आया आप deviation निकाल देंगे हर एक value का 7.5 से और मैं इसी का modulus भी ले लेता हूँ तो पहले अब 2 मेंसे 7.5 जाएंगे तो 2.25, 5.5 बचेगा minus का लेकिन modulus उसे plus का करतीगा तो 5.5 आया, then 5 मेंसे 7.5 जाएंगे तो 2.5 minus का लेकिन plus का लिखेंगे modulus की वज़ा से then 1.5, then उसके बाद 0.5, 8 से जब निकालेंगे और 10 से निकालेंगे तो 2.5, 12 से निकालेंगे 4.5 अब उसके बाद हम क्या करेंगे, f i की यहाँ पर sigma x i minus 7.5 यानि mean से modulus से multiply कराएंगे जब आप कराएंगे तो 2 की 5.5 में कराएंगे तो कितना आएगा, 11 आएगा, then उसके बाद 8 की यहाँ पर 2.5 से कराएंगे, तो कितना आजाएगा, यहाँ पर 20 आजाएगा, then 1.5 की 10 के अंदर कराएंगे, तो 15.5 की 7 में कराएंगे, तो 3.5 आजाएगा, then उसके बाद 20 आज कैसे आ जाएगा, mean deviation is equal to sigma xi multiplied by xi fi, यह sigma fi multiplied by xi, यह mean, यहाँ पर मैं mean लिख देता हूँ, mean आप जानते हैं, कैसे आपने deviation निकाला है, upon में sigma fi, तो कितना है, यह value आ गई, 92 upon 40, जो कि कितना हैगा, 2.3, तो 2.3 is a mean deviation about mean, इस डेता के लिए आ गया,